अजमेर में चलती बाइक पर खुलेआम रोमांस करते हुए युवक युवती का वीडियो सामने आया है, जो अजमेर के पुष्कर रोड का है। वीडियो सामने आने के बाद किशनगंज थाना पुलिस मामले की जांच शुरू कर दी है। पुलिस ने सी सी टी वी के आधार पर बाइक सवार आरोपी को चिन्हित किया। पुलिस की ओर से मामले में कई धाराओं में मुकदमा दर्ज कर बाइक को जब्त किया गया। पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी है। बावन सेकंड के कुल पांच वीडियो सामने आए हैं। इसमें बाइक एक युवक चला रहा है, युवती आगे की तरफ पीछे मुंह करके बैठी है। बाइक सवार अजमेर से पुष्कर की तरफ जा रहे हैं। ये वीडियो सोमवार रात का बताया जा रहा है। सार्वजनिक स्थल पर अश्लीलता और जान को संकट में डालकर किए जा रहे इस कृत्य को लेकर शहर में चर्चा है। पूरे मामले पर किशनगंज थाना प्रभारी करण सिंह ने बताया कि वीडियो सामने आया है, टीम गठित कर जांच की जा रही है। पुष्टि होने पर युवक युवती के खिलाफ नियम अनुसार कार्रवाई की जाएगी। विश्व हिंदू परिषद के प्रांत सह मंत्री शशि प्रकाश इंदौरिया ने बताया कि प्रदेश में कानून व्यवस्था बिल्कुल चौपट हो चुकी है। अजमेर में जो वीडियो सामने आया है वो हमारी सनातन संस्कृति का अपमान है। जिस देश में बेटियों को दुर्गा के स्वरूप में पूजन किया जाता है, उन बेटियों का इस प्रकार से वीडियो जारी होना और उस पर अभी तक कोई एक्शन पुलिस के द्वारा नहीं लेना, ये निश्चित रूप से अचंभित कर देने वाला विषय है। इस पर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। वहीं इस पूरे मामले पर विश्व हिंदू परिषद के पदाधिकारी लेखराज शर्मा ने बताया कि अश्लीलता का वीडियो सामने आया है, युवक युवती भारतीय संस्कृति का हनन कर रहे हैं। इस मामले में संगठन की ओर से शिकायत देकर कार्रवाई की मांग की जाएगी। एडवोकेट योगेंद्र ओझा ने बताया कि सड़क पर ऐसा कृत्य अपराध है। भारतीय दंड संहिता यानी कि I P C की धारा के अनुसार जो भी वाहन एक सार्वजनिक मार्ग पर किसी भी तरह की जल्दबाजी या लापरवाही से चलाएगा या सवारी कराता है जिससे मानव जीवन को कोई संकट हो, ऐसा करने वाला आरोपी माना जाएगा। दोषी पाए जाने पर उसे किसी एक अवधि के लिए जेल भी हो सकती है, जिसे छह महीने तक बढ़ाया जा सकता है, या उस पर आर्थिक दंड लगाया जा सकता है जो एक हजार रुपए तक हो सकता है। इसके अलावा फिर दोषी को दोनों तरह से दंडित किया जाएगा। ये एक जमानती और संज्ञेय अपराध है। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले में बीते दिनों बाइक पर रोमांस करते हुए कपल का वीडियो सामने आया था। पुलिस ने मामले में संज्ञान लिया और दोनों को गिरफ्तार कर लिया। जांच में यह भी सामने आया था कि कपल के पास कागज नहीं थे और वो चोरी की बाइक चला रहे थे।